hello ji namaste. Chhattisgarh RojgarNews की एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं दो अलग-अलग विभागों के अंतर्गत निकाली गई नई भर्ती की प्रक्रिया के बारे में। आज की इस वीडियो में हम आपको दो अलग-अलग विभागों के द्वारा निकाली गई भर्ती की प्रक्रिया के बारे में जो है संपूर्ण जानकारी देंगे कि कौन से विभाग के अंतर्गत कितने पदों पर भर्तियां की जाएंगी, पद की भर्ती के लिए क्या योग्यता मांगी गई है, चयन की प्रक्रिया किस तरीके से होगी, वेतन आपको कितना मिलेगा, कब से लेकर के कब तक जो है आप इस भर्ती के लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे, वो संपूर्ण जानकारी जो है हम आपको इस वीडियो के अंतर्गत जो है बताने वाले हैं। सबसे पहले नंबर की जो भर्ती यहाँ पर निकाली गई है, खेल एवं युवा कल्याण विभाग, jila manendragarh-chirmiri-bharatpur, छत्तीसगढ़ के अंतर्गत यहाँ पर निकाली गई है। इस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का जो प्रकाशन है 16 फरवरी 2024 को जो है यहाँ पर किया गया है। खेल एवं युवा कल्याण विभाग के अंतर्गत कबड्डी प्रशिक्षक कोच की जो है यहाँ पर भर्तियाँ की जाएंगी। इस भर्ती में वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से जो है कबड्डी प्रशिक्षक कोच की जो है भर्तियाँ की जाएंगी, जिसके लिए manendragarh-chirmiri-bharatpur के अभ्यर्थी जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। खेलो इंडिया लिमिटेड के अंतर्गत जो है यहाँ पर प्रशिक्षण हेतु वॉक इन इंटरव्यू का जो है आयोजन किया जाएगा और वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से एक पदों पर कबड्डी प्रशिक्षक कोच की जो है भर्तियां की जाएंगी। और इस पद की भर्ती के लिए वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन है 4 मार्च 2024 को 11 बजे से कार्यालय में जो है यहाँ पर किए जाएंगे। तो जो भी अभ्यर्थी जिनके पास कबड्डी में प्रशिक्षक कोच की डिग्रियां हैं, जिनके पास, वे जो है इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से कबड्डी प्रशिक्षक कोच की जो है भर्तियां यहाँ पर की जाएंगी। इस भर्ती में किसी तरह से आपसे कोई पेपर जो है यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन है 4 अप्रैल 2024 को जो है यहाँ पर किया जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन है कार्यालय कलेक्टर jila manendragarh-chirmiri-bharatpur छत्तीसगढ़ के कक्ष क्रमांक 11 में जो है आयोजित की जाएगी। और इस भर्ती के लिए जो है यहाँ पर आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में भी जो है यहाँ पर बताया गया है कि जो भी अभ्यर्थी खेलो इंडिया लघु केंद्र के अंतर्गत कबड्डी प्रशिक्षक की जो भर्ती की जा रही है, इस भर्ती के लिए आवेदन पत्र के प्रारूप में मांगी गई जानकारी को आप अच्छे से भर करके जो है निर्धारित तिथि और निर्धारित समय पर जो है पहुंच करके इस भर्ती के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। बता दें यहाँ पर ऑफिशियल जो पीडीएफ की फाइल यहाँ पर विभाग के द्वारा जारी किया गया है, इसमें क्या योग्यता मांगी गई है और कितना वेतन आपको मिलेगा उस संबंध में जो है जानकारी यहाँ पर नहीं दी गई है, न ही यहाँ पर आयु सीमा के बारे में बताया गया है। तो ऐसे अभ्यर्थी जिनके पास कबड्डी के लिए शैक्षणिक योग्यता है, वे अभ्यर्थी जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत जो है यहाँ पर कर पाएंगे। उनको कितना वेतन मिलेगा, आयु सीमा की क्या निर्धारण की गई है वो सारी जानकारी जो है यहाँ पर नहीं दी गई है। तो वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन किया जाएगा उसी दिन जो है सारी जानकारी आप वहाँ से जो है प्राप्त यहाँ पर कर पाएंगे। तो ये थी पहली जानकारी जो कि jila manendragarh-chirmiri-bharatpur के अंतर्गत निकाली गई थी, जिसमें खेल एवं युवा कल्याण विभाग के द्वारा खेलो इंडिया लघु केंद्र के लिए जो है एक पदों पर कबड्डी प्रशिक्षक कोच की जो है भर्तियां की जाएंगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां से जुड़ करके जो है आप आवेदन पत्र के प्रारूप को जो है डाउनलोड कर पाएंगे और मांगी गई जानकारी को अच्छे से भर करके निर्धारित तिथि और निर्धारित समय पर उपस्थित होकर के जो है इस भर्ती के लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। अब जानते हैं दूसरी भर्ती की प्रक्रिया के बारे में। दूसरी भर्ती भी जो है jila manendragarh-chirmiri-bharatpur के अंतर्गत निकल के आई है, जो कि कार्यालय कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी के तरफ से जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन का प्रकाशन जो है यहाँ पर किया गया है। इस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का जो प्रकाशन है 26 फरवरी 2024 को जो है यहाँ पर किया गया है। jila manendragarh-chirmiri-bharatpur के अंतर्गत लोक सेवा ऑपरेटर के पदों पर जो है यहाँ पर भर्तियाँ की जाएंगी। तो जो भी अभ्यर्थी manendragarh-chirmiri-bharatpur के रहने वाले हैं वे अभ्यर्थी जो है लोक सेवा ऑपरेटर के पद के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत यहाँ पर कर पाएंगे। लोक सेवा ऑपरेटर की टोटल अगर भर्ती के बारे में बात करें तो 16 पदों पर जो है यहाँ पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। 10 अलग-अलग लोकेशनों पर जो है लोक सेवा ऑपरेटर की भर्तियाँ की जाएंगी। सबसे पहली जो भर्ती यहाँ पर की जाएगी जिला कार्यालय मनेंद्रगढ़ के अंतर्गत दो पदों पर जो है यहाँ पर लोक सेवा ऑपरेटर की भर्ती की जाएगी। दूसरे नंबर की जो लोकेशन है तहसील कार्यालय चिरमिरी, जिसमें दो पदों पर भर्ती की जाएगी। तीसरी जो लोकेशन है तहसील कार्यालय भरतपुर, इसमें एक पदों पर जो है भर्ती की जाएगी। तहसील कार्यालय कोटाडोल के अंतर्गत जो है यहाँ पर दो पदों पर भर्ती होगी। तहसील कार्यालय केल्हारी के अंतर्गत दो पदों पर भर्ती की जाएगी। नगर निगम चिरमिरी के अंतर्गत दो पदों पर लोक सेवा ऑपरेटर की भर्ती। वहीं नगर पालिका परिषद मनेंद्रगढ़ के अंतर्गत दो पदों पर जो है भर्ती। नगर पंचायत नई लेदरी के अंतर्गत एक पदों पर जो है भर्ती। नगर पालिका, सॉरी, नगर पंचायत घोंघापानी के अंतर्गत जो है एक पदों पर भर्ती और नगर पंचायत झगराखंड के अंतर्गत एक पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी। तो टोटल 10 अलग-अलग लोकेशनों पर जो है लोक सेवा ऑपरेटर की टोटल 16 पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी। 16 पदों की इस भर्ती के लिए जो भी उम्मीदवार आवेदन प्रस्तुत करना चाहेंगे 11 मार्च 2024 संध्या के 5 बजे तक जो है इसके लिए पंजीकृत डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। आवेदन आपको जिला कार्यालय manendragarh-chirmiri-bharatpur के नाम से जो है आपको आवेदन प्रस्तुत यहाँ पर करना होगा।
वहीं बात करें लोक सेवा ऑपरेटर की शैक्षणिक योग्यता के बारे में, तो 12वीं कक्षा के बाद जिन अभ्यर्थियों के पास कंप्यूटर की डिग्री या फिर कंप्यूटर में डिप्लोमा है, वे अभ्यर्थी जो है इस पद की भर्ती के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत यहाँ पर कर पाएंगे। वहीं बात करें चयन की प्रक्रिया के बारे में, तो जो भी अभ्यर्थी लोक सेवा ऑपरेटर के पद के लिए आवेदन जो है प्रस्तुत यहाँ पर करेंगे तो उनकी शैक्षणिक योग्यता पर जो है यहाँ पर सत्तर प्रतिशत जो है अंक यहाँ पर दिए जाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर जिन अभ्यर्थियों के पास किसी तरह का अनुभव है किसी भी शासकीय या फिर अर्धशासकीय कार्यालयों में, तो दो वर्षों का अनुभव है तो पाँच अंक दिए जाएंगे। अगर तीन वर्षों का अनुभव है तब उनको दस अंक जो है यहाँ पर दिए जाएंगे। साथ ही साथ कंप्यूटर की कौशल परीक्षा ली जाएगी जिसमें बीस अंक जो है यहाँ पर निर्धारित किए गए हैं। तो चयन की जो प्रक्रिया है आपकी शैक्षणिक योग्यता अर्थात परीक्षा में प्राप्त प्रतिशतों के आधार पर, अनुभव के आधार पर और कौशल परीक्षा के आधार पर जो है चयन यहाँ पर किया जाएगा। बता दें लोक सेवा ऑपरेटर की भर्ती के लिए जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन का जो प्रकाशन किया गया है, इसमें बता दें कि जिन अभ्यर्थियों का चयन लोक सेवा ऑपरेटर को के लिए जो है यहाँ पर किया जाएगा उनको बीस हज़ार रुपये की राशि जो है यहाँ पर जमा करनी होगी, प्रतिभूति राशि जो है यहाँ पर जमा करनी होगी। और लोक सेवा ऑपरेटर को जो है यहाँ पर लोक सेवा केंद्र का कार्य जो है प्रारंभ यहाँ पर करना होगा। और उनको जो भी कमाई होगी लोक सेवा ऑपरेटर की, तो जो भी काम वहाँ पर करेंगे उनके आधार पर जो भी कमाई होगी, इसमें किसी तरह का जो है आपको अलग से सैलरी वगैरह जो है आपको नहीं दिया जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी लोक सेवा ऑपरेटर के तौर पर काम करेंगे, शासकीय कामों को जो है आपको करना होगा और आपको किसी तरह का जो है यहाँ पर सैलरी जो है देखने को नहीं मिलेगी। चॉइस सेंटर एजेंट जैसे होते हैं उसी तरीके से जो है आपको यहाँ पर काम करना होगा। तो जो भी अभ्यर्थी लोक सेवा ऑपरेटर के तौर पर जो है यहाँ पर आवेदन प्रस्तुत करना चाहेंगे उनके लिए भी आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में भी जो है यहाँ पर बताया गया है। और इस आवेदन पत्र के प्रारूप में मांगी गई जानकारी को आप अच्छे से भर करके जो है इस पद की भर्ती के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। दस अलग अलग लोकेशनों को मिला करके टोटल सोलह पदों पर जो है लोक सेवा ऑपरेटर की भर्तियां की जा रही हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां से जुड़ करके जो है इस भर्ती के लिए आवेदन पत्र के प्रारूप को आप डाउनलोड कर पाएंगे और मांगी गई जानकारी को अच्छे से भर करके इस पद की भर्ती के लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। इस वीडियो से जुड़ी किसी तरह के आपके कुछ प्रश्न हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छे लगने पर वीडियो को लाइक करिए, अन्य लोगों के पास शेयर करना ना भूलिए और ऐसी ही रोजगार परक जानकारी के लिए चैनल से जुड़े रहिए। हम आपसे मिलते हैं एक और नई वीडियो में।